Hi guys, welcome to the channel. तो कल हम लोगों ने Goodwill सिंपल मेथड से कैसे कैलकुलेट करी जाती है इसके बारे में डिस्कस किया था, और आज हम लोग सुपर प्रॉफिट मेथड से Partnership में Goodwill किस तरह से कैलकुलेट करेंगे उसको डिस्कस करेंगे। वैसे Goodwill पे ऑलरेडी पूरे लेक्चर्स अवेलेबल हैं, Playlist की लिंक यहां पे फ्लैश कर रहा होगा और आप डिस्क्रिप्शन में भी जाकर के Playlist का लिंक ले सकते हैं, वहां पे भी दिया हुआ है। मैंने DK Goel अकाउंटेंसी की जो आपकी बुक है उसमें जितने भी क्वेश्चंस दिए हुए थे वो सब पहले ऑलरेडी सॉल्व करे हुए हैं, उसी से रिलेटेड ये Playlist है, आप वहां जाकर के भी चीजों को चेक कर सकते हैं। तो आज हम लोग फिर से एक बार समझेंगे कि सुपर प्रॉफिट मेथड से Goodwill का कैलकुलेशन कैसे करा जाता है। देखिए, सुपर प्रॉफिट मेथड समझने से पहले आप लोगों को एक दो छोटी मोटे टर्म्स और समझने पड़ेंगे। सबसे पहले अगर कोई बिजनेसमैन है वो किसी भी मार्केट में जाता है, ठीक है, तो वो वहां के लोगों से पूछेगा या वहां पे थोड़ा सा रिसर्च करेगा कि भैया ये बताओ कि अगर हम इस मार्केट में मान लीजिए 10 लाख रुपए लगाते हैं तो आमतौर पे मोटा मोटा हम कितना पैसा कमा लेंगे। तो वहां पे बैठे हुए लोग या उसके रिसर्च के अकॉर्डिंगली उसको जो भी पता लगता है कि भैया अगर if you are investing 10 lakh rupees in a particular market, आप अगर 10 लाख रुपए किसी मार्केट में लगा रहे हैं <coughs> तो मोटा मोटा आपको मान लीजिए 10% का रिटर्न आएगा। तो ये आपका कहलाता है नॉर्मल प्रॉफिट। मतलब आपने जितना पैसा किसी भी मार्केट में लगाया उस पे जो भी रेट ऑफ रिटर्न आपको मिल रहा है वो आपका क्या कहलाता है, नॉर्मल प्रॉफिट। तो normal profit is equal to capital invested, मतलब कितना पैसा आप उसमें लगा रहे हैं और उस पर आपको कितना रेट ऑफ रिटर्न मिल रहा है, इंटू रेट अपॉन 100 कर देते हैं। अब बात आती है, ये तो नॉर्मल प्रॉफिट आ गया, ठीक है। फिर आप ये भी पता करने की कोशिश करोगे कि भैया कुछ एक्स्ट्रा कमाया जा सकता है, मतलब अगर किसी आदमी की पर्टिकुलर Goodwill या किसी आदमी का या किसी ऑर्गेनाइजेशन का कोई टैग नेम है, ठीक है, जिसका नेम फेम ज्यादा है, हो सकता है मैं उससे ज्यादा कमा लूं। तो आप क्या करते हो, पिछले बीते सालों का एवरेज प्रॉफिट निकालते हो और उसमें से क्या माइनस कर देते हो, नॉर्मल प्रॉफिट को माइनस करते हो। एवरेज प्रॉफिट क्या हुआ, वो प्रॉफिट जो आमूमन आप इतने सालों से कमा सकते हो, ऑन एन एवरेज मोटा मोटा इतना प्रॉफिट आपका आ जाएगा। आप जब कुछ पैसा लगाओगे उस पे आप कितना प्रॉफिट कमा सकते हो वो नॉर्मल प्रॉफिट कमा कहलाएगा। तो एवरेज में से जब आप नॉर्मल प्रॉफिट माइनस कर देते हो तो आपका क्या निकल के आ जाता है, सुपर प्रॉफिट निकल के। सुपर मींस समथिंग एक्स्ट्रा, ठीक है, प्रॉफिट से ज्यादा, so that is super profit. और यही सुपर प्रॉफिट को जब number of years of purchase, मतलब कितने सालों तक आप कर सकते हो, कमा सकते हो, उससे आप मल्टीप्लाई कर देते हो तो आपका क्या निकल करके आ जाता है, Goodwill निकल करके आ जाता है, ठीक है। तो मेरे पास यहां पे DK Goel अकाउंटेंसी की cbse की बुक है जिसके पेज नंबर 3.70 पे क्वेश्चन नंबर 12 है, ये हम लोग सॉल्व करेंगे। मैंने हमेशा कहा है कि अकाउंटेंसी को क्वेश्चंस के थ्रू समझना, क्वेश्चन सॉल्व करके समझना एक बेहतर तरीका है। हाँ, थ्योरी बताना जरूरी है, लेकिन अगर क्वेश्चंस के थ्रू आप उस चीज को स्टडी करते हैं तो वो कहीं ज्यादा बेटर तरीका होता है, ठीक है। तो पेज नंबर 3.70 पे क्वेश्चन नंबर 12, आईएससी वाले बच्चे भी इसको देख सकते हैं, हो सकता है पेज नंबर डिफरेंट हो और क्वेश्चन नंबर डिफरेंट हो, but the content part remains the same in DK Goel. Okay, so question number 12 का मैंने एक जिस्ट यहां लिखा हुआ है। कहता क्या है कि दो पार्टनर हैं ए और बी, यहां पे अनुज और बीनू है, मैंने ए बी कर दिया है। इनका जो कैपिटल इन्वेस्टेड है, मतलब इन्होंने मार्केट में जितना पैसा लगाया वो था 10 लाख रुपए।
उसके बाद इन्हें पता लगा कि 15% का रेट ऑफ रिटर्न है और दोनों पार्टनर को साठ-साठ हजार रुपए सैलरी देना है ईच, ठीक है। तो आपको सैलरी 1,20,000 देनी है, ठीक। इस क्वेश्चन में ईयर्स नहीं बताए हैं, लेकिन 3 साल का प्रॉफिट जरूर बताया हुआ है। तो जो 3 साल का प्रॉफिट दिया है, पहले साल का प्रॉफिट 2,80,000 है, दूसरे साल का प्रॉफिट 3,80,000 है और तीसरे साल का 4,20,000 प्रॉफिट दिया हुआ है, ठीक है। और कहते क्या है कि goodwill is to be calculated on the basis of 2 years of purchase, 2 साल ऑफ परचेज पे आप गुडविल का कैलकुलेशन करेंगे, ठीक। सबसे पहला काम एज अ स्टूडेंट या एज अ बिजनेसमैन आप ये देखोगे कि भैया हमको ये बताओ कि इस मार्केट में हम अगर घुसते हैं और ये हमारे पास डेटा है तो हमको नॉर्मल प्रॉफिट कितना होगा। और नॉर्मल प्रॉफिट पता करने का मैंने क्या तरीका बताया, भैया जितना कैपिटल लगाया है रेट ऑफ रिटर्न से मल्टीप्लाई कर दो, पता लग जाता है। चलिए देख लेते हैं। तो नॉर्मल प्रॉफिट हमारा, normal profit is equal to capital invested into rate upon 100। Capital invested भैया कितना था हमारा, कैपिटल इन्वेस्टेड 10 लाख डिवाइडेड बाय 15, ये आपको 1,50,000 दे देगा, ठीक है। तो आपका नॉर्मल प्रॉफिट इस मार्केट से कितना निकल करके आ रहा है, 1,50,000। अब आपको क्या पता करना है, now you have to calculate the super profit कि ज्यादा कितना कमाया जा सकता है। So second thing is super profit, ठीक है। सुपर प्रॉफिट का formula actual average profit minus normal profit. हमको अभी एक्चुअल एवरेज नहीं पता है, ठीक है। तो एक्चुअल एवरेज हमें पता करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहां पे जो 3 साल का हमारा प्रॉफिट दिया हुआ है उसको ऐड करके हम क्या करेंगे, 3 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो हमारा ये कितना हो गया, 10,80,000, ये हमारा इनफैक्ट 10,80,000 निकल करके आ रहा है। और यहां पे हम क्या करेंगे, इसको 3 से डिवाइड करेंगे so that we can get what, we can get the your average profit. So this will give you 3,60,000। अब आप ये कहोगे सर कि ये तो एवरेज प्रॉफिट हो गया और जो सैलरी बांटनी थी उसका तो कोई एडजस्टमेंट किया ही नहीं गया, क्योंकि हमको ईयर नहीं बताया गया है। Since we don't know the year in which this salary was given, तो हम इस सैलरी को एवरेज प्रॉफिट में से माइनस करेंगे, ठीक है। तो एवरेज प्रॉफिट हमारा कितना आया, 3,60,000, उसमें से आप 1,20,000 को आप क्या करिए, माइनस कर दीजिए, तो ये आ गया आपका 2,40,000। 2,40,000 रुपए आपका एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट निकल करके आ रहा है। This is your actual average profit. तो अब हम क्या करेंगे, सुपर प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे। 2,40,000 लेस नॉर्मल प्रॉफिट आपने ऑलरेडी कैलकुलेट करा हुआ है 1,50,000, ठीक है। तो यहां पे आपका कितना आ गया, 90,000 is your super profit. And on the basis of this अगर आपको गुडविल कैलकुलेट करनी है तो क्या हो जाएगा, goodwill Is equal to super profit into number of years of purchase. ठीक, तो कितना आया 90,000 इंटू 2, तो ये आपका 1,80,000 आ जाएगा। This will be your goodwill. ठीक है, तो ये तो था एक शॉर्ट एक्सप्लेनेशन हमारा सुपर प्रॉफिट क्या होता है उससे रिलेटेड, और सुपर प्रॉफिट के थ्रू गुडविल को अगर आपको कैलकुलेट करना है तो वो आप किस तरीके से करेंगे। मैंने जैसे वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया था, गुडविल के ऑलरेडी DK Goel अकाउंटेंसी के सारे क्वेश्चंस मैं सॉल्व कर चुका हूं। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप वहां से जाकर के Playlist से आप पूरा कई सारे 12-15 वीडियोस हैं, आप एक ऑर्डर में देखिए, सीरीज में देखिए, आपको बहुत फायदा मिलेगा। So that's it for just now. See you all very soon. Take care. Bye bye.